Hello my friends, welcome back to the channel Ashish sir. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं यूजीसी की रिपोर्ट की कौन कौन सी रिकमेंडेशंस यूजीसी ने एमएचआरडी मिनिस्ट्री के पास भेजी हुई है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पूरी की पूरी जो PDF है, ठीक है, ये पूरी की पूरी PDF है, उसका जो टाइटल है वो आप लोग अच्छे से देख सकते हैं कि report of to sorry report of the UGC on examination and academic calendar. ये पूरा का पूरा डिटेल आपको देखो लाइन से पूरा लिखा गया है और उसके ऊपर यूजीसी का लोगो भी और अप्रैल 2020 लिखा गया है। ये, ये जैसा कि आप देख सकते हैं कि पूरा 10 पेज का PDF है, लेकिन इसके अंदर सारे के सारे ऑब्जर्वेशंस भी और रिकमेंडेशंस भी है। तो मैंने आप लोगों के लिए सिर्फ चार इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर आई है इस पूरे के पूरे PDF में से, जिस जो आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और ये वीडियो को आप एंड तक देखोगे, क्योंकि बिना एंड तक गए आप पूरी इन्फॉर्मेशन को जज नहीं कर सकते, ठीक है। तो सबसे पहली अपडेट हम लोग डिस्कस करेंगे recommendation on the examination schedule. अभी मैं आपको जितनी चीज़ें मैं बताने वाला, it is just a recommendation by the UGC to the MHRD. Decision अभी आया नहीं है, डिक्लेरेशन अभी तक यूजीसी एमएचआरडी डिपार्टमेंट की तरफ से कुछ भी आया नहीं है। It is just a recommendation और यही रिकमेंडेशन आपको पता होनी चाहिए। तो पहला अपडेट, पहला रिकमेंडेशन ये है कि एग्जामिनेशन शेड्यूल क्या होगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि एग्जामिनेशन शेड्यूल से रिलेटेड एक यही चीज़ है कि अगर 15 अप्रैल को लॉकडाउन को ओपन होता है, जैसा कि आपको पता है कि 3 मई तक नेशनल लॉकडाउन है और अपने महाराष्ट्र के अंदर 18 मई तक का लॉकडाउन है, तो हो सकता है 18 मई तक का लॉकडाउन अपने यहाँ पे एक्सटेंड हो सकता है। तो 3 मई तक का नेशनल नेशन वाइड लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद 15 मई से लेकर 31 मई तक, यानी 15 मई से लेकर 31 मई तक यहाँ पर आपके कॉलेजेस स्टार्ट हो गए। अगर आपके लेक्चर्स खत्म नहीं हुए, आपके पोर्शन कंप्लीट नहीं हुए, तो वो पोर्शन आपको वहाँ पर कंप्लीट किया जाएगा, वाइवा कंप्लीट किया जाएगा। और जैसे कि मोस्ट सबसे पहले चीज़ तो सबसे पहले यूजीसी ने सब सारे के सारे यूनिवर्सिटी को गाइडलाइन दी कि आप अपने कोर्सेज को ऑनलाइन ही कंप्लीट कीजिए, ताकि वो पंद्रह दिन में आप सिर्फ क्या कर सके, अपनी हॉल टिकट आप डिस्ट्रीब्यूट कर सके, या तो आप एग्जामिनेशन से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन गाइड कर सके, वाइवा ले सके, प्रोजेक्ट सबमिशन होगा तो प्रोजेक्ट सबमिशन वगैरह कर सके। तो ये पंद्रह दिन का टाइम मिलेगा। उसके बाद समर वेकेशन होगा एक जून से लेके इकतीस सॉरी तीस जून तक का समर वेकेशन होगा, यानी एक महीने का आपको एक वापस से एक समर वेकेशन का टाइम मिलेगा। उसके बाद एग्जामिनेशन कंडक्ट करने का जो टर्मिनल यानी सेमेस्टर बेस्ड है, ये वन सेवन यानी एक जुलाई से लेकर चौदह जुलाई तक का है, पंद्रह जुलाई तक का है। और उसके बाद जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनका सिक्सटीन जुलाई से लेकर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक है। जैसे ही ये पंद्रह पंद्रह दिन का vacant sorry time examination time table आएगा, उसके बाद आपको पंद्रह से बीस दिन में आपके रिजल्ट्स भी डिक्लेयर करने का यहाँ पर आया है अपडेट। तो फिलहाल वही है कि आपके रिजल्ट्स भी पंद्रह से बीस दिन के अंदर डिक्लेयर कर दिए जाएंगे, ताकि नया एकेडमिक ईयर तुरंत ही शुरू कर दिया जा सके। क्योंकि जैसे जुलाई में आपका एग्जाम रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे, उसके बाद आपके जो एडमिशन स्टार्ट हो जाने वाले हैं। तो पहला अपडेट आपका एग्जामिनेशन से रिलेटेड था।
RECOMMENDATION में EXAMINATION का डेट क्या दिया है, फर्स्ट जुलाई का दिया गया है। लेकिन अगर लॉकडाउन एक्सटेंड नहीं होता है तो, अगर लॉकडाउन एक्सटेंड होता है तो जो एक महीने का आपको समर वेकेशन का टाइम दिया गया है वो शायद आपसे छीन लिया जाए। तो हो सकता है कि वो लॉकडाउन एक्सटेंड होने के बाद पंद्रह से बीस दिन का टाइम आपको मिलेगा। वो पंद्रह से बीस दिन में आपको वाइवा वगैरह का जो भी आपका प्रोसीजर है वो कंप्लीट किया जाएगा, आपका EXAMINATION शेड्यूल डिक्लेयर किया जाएगा और उसके हिसाब से आपको सारी फैसिलिटी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। जब तक और तब तक नॉर-, सारी की सारी सिचुएशन नॉ-, नॉर्मल भी हो सकती है। It is just a recommendation, it is not my view. Second आपको इंपॉर्टेंट अपडेट है, नया एकेडमिक सेशन किस तरीके से होगा। तो नया एकेडमिक सेशन यानी जो नेक्स्ट ईयर आने वाला है, यानी एफ वाई वाले एस वाई में, एस वाई वाले टी वाई में जब जाएंगे और टी वाई वाले जब पास आउट हो गए तो वो थर्ड ईयर यानी जो एकेडमिक सेशन क्या होगा, वो एकेडमिक सेक्शन सेशन जो है वो सितंबर से स्टार्ट होगा। तो उसका एडमिशन प्रोसेस क्या कब से स्टार्ट होगा, अगस्त में स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट अगस्त से आपका एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका कोर्सेज का सेकंड और थर्ड ईयर के स्टूडेंट का जो क्लासेस है, जो कॉलेजेस है वो फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट हो जाएगा और जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उनका जो कॉलेजेस है वो फर्स्ट सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा। EXAMINATION कंडक्ट करने का डेट जो, जो फर्स्ट सेमेस्टर आपका कंडक्ट किया जाएगा जनवरी 2021 में, उसके बाद रिजल्ट डिक्लेरेशन, फिर उसके बाद आगे की प्रोसीडिंग इस तरीके से आपका जाने वाला है। यानी उन्होंने नेक्स्ट एकेडमिक सेशन आपके लिए डिस्कस कर दिया है। थर्ड इंपॉर्टेंट अपडेट है EXAMINATION. सर EXAMINATION कैसे होने वाला है वो बताइए। तो EXAMINATION से रिलेटेड पूरी शीट आपको दिख रही है, पूरा का पूरा डिटेल आपको दिख रहा है, उसको मैं डिटेल में आपको पढ़, पढ़ के बताता हूँ। यहाँ पर आपको सबसे पहली चीज़ है कि जैसे आपको पता है सोशल डिस्टेंसिंग अपने को मेंटेन करने की ज़रूरत है, तो UGC ने यूनिवर्सिटीज़ को time to time guidelines of, uh, issue की हुई है। तो EXAMINATION का सबसे पहला प्रोसेस यही कहता है कि टाइम, uh, आपके पास ऑप्शन क्या है, एमसीक्यू ऑप्शन है। एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का ऑप्शन है, ओएमआर शीट के लिए ऑप्शन है, उसके बाद ओपन बुक एग्जामिनेशन है, open choice, assignment, presentation based assessment वगैरह का है। उसके बाद मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटी ने सेवेंटी थर्टी का पैटर्न अब अडॉप्ट किया। Seventy percentage is based on your, uh, external examination, thirty percent is based on your internal revaluation. उसके बाद थर्ड पॉइंट में आपको यहाँ पर दिया है कि अगर, अगर यूनिवर्सिटी चाहे तो अपने सारे कोर्सेज की जो ड्यूरेशन है वो तीन घंटे से घटा के दो घंटे कर दिया जाए, इसका मतलब मार्क्स भी रिड्यूस कर दिया जाएगा। लेकिन ये EXAMINATION क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज़ वाला नहीं होना चाहिए, क्वालिटी मेंटेन रहना चाहिए। और UGC ने इसके ऊपर ज़्यादा जोर दिया हुआ है। और उन्होंने ये भी कहा है कि अगर ड्यूरेशन आप कम, कम करते हो तो आप मल्टीपल बैचेस यानी मल्टीपल शिफ्ट्स में EXAMINATION ले सकते हो, ताकि आपकी जो EXAMINATION की जो ड्यूरेशन तीन महीने जाती थी वो एज सुन एज जल्द से जल्द ख़त्म करने की कोशिश आप कर सकते हो। अब आपको पास कैसे किया जाएगा, यानी अगर प्रमोशन यानी समझ लो लॉकडाउन एक्सटेंड होता है और उसका उसके बाद अगर आपको पास करने की नौबत आती है तो कैसे किया जाएगा। पहला fifty percent is based on your examination and fifty percent is based on your past performance. पहला fifty percent is based on your performance in exams plus fifty percent is based on your past performance, ये पहला ऑप्शन है। दूसरा fifty percent is based on your examination and fifty percent is based on your curriculum activities, that is viva, इंटरनल इवैल्यूएशन, इवैल्यूएशन के ऊपर आपके ऊपर डिपेंड किया जाएगा। यानी अगर आपको प्रमोट करने की बात चल रही है तो यानी आपके पास दो ऑप्शंस है, 50% का एग्जाम देना है, 50% आपका पास्ट परफॉर्मेंस पहला। दूसरा ऑप्शन है 50% का एग्जाम देना और बाकी के 50% के लिए आपका वाइवा एंड ऑल कंडक्ट किया जाएगा। यानी यहाँ पर दो ऑप्शन रिकमेंडेड किए गए, उसमें से कोई भी एक ऑप्शन आपके लिए एक्सेप्ट कर लिया जा सकता है। तीसरा ऑप्शन UG पीजी के लिए क्या, UG और पीजी के लिए अलग से गाइडलाइंस इशू करेगी MUMBAI UNIVERSITY, यानी यूजीसी MUMBAI UNIVERSITY को गाइडलाइन देगी, MUMBAI UNIVERSITY हमारे को गाइडलाइंस आपको यानी सारे के सारे स्टूडेंट्स को गाइडलाइन देने वाली है। उसके बाद अगर आपको केटी लगी तो क्या होगा, केटी लगी यानी अगर आप एफवाई में केटी लेके बैठे हो तो आपको एसवाई में प्रमोट कर दिया जाएगा, लेकिन एसवाई में रहते रहते आपको एडिशनल का एग्जाम देना पड़ेगा और एफवाई की केटी क्लियर करनी पड़ेगी। यस, आपने सही सुना, कैरी फॉरवर्ड वाला सिस्टम बोलते हैं इसको, बोलते हैं कैरी फॉरवर्ड। पॉइंट नंबर 6 में लिखा है कैरी फॉरवर्ड सिस्टम, यानी अगर आप एफवाई में है तो आपको एसवाई की केटी आपको एसवाई में प्रमोट कर दिया जाएगा, लेकिन एसवाई में जाने के बाद आपका जो एडिशनल एग्जाम होता है, जो केटी के एग्जाम होती है, वो आपको वहाँ पर देनी पड़ेगी। दूसरा, मान लो अगर आपको पास कर दिया जाता है तो आपके पास आपको आप अपने मार्क्स से अनसेटिस्फाइड हो तो आप अपने आप को आ, बोलते हैं ना इम्प्रूवमेंट टेस्ट के जरिए भी आप अपने आप का परसेंटेज बढ़ाने के लिए एक री एग्जाम दे सकते हो। पहला, अगर आपको केटी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको कैरी फॉरवर्ड यानी नेक्स्ट क्लास में भेज दिया जाएगा, लेकिन उसके एडिशनल एग्जाम्स आपको आने वाले समय में देनी पड़ेगी, यानी अक्टूबर में जब भी एग्जाम्स होगी वो तभी आपको देनी पड़ेगी। दूसरा, अगर आप, अ, अगर आप, अ, सपोज फॉर एग्जांपल यहाँ पर एक क्लियरली एक सेंटेंस लिखा हुआ है कि the student allowed to improve their grades by offering one additional opportunity to appear in the current semester, यानी अगर आप अपने मार्क्स को इंप्रूव करना चाहते हो तो आप अपॉर्चुनिटी कैप्चर कर सकते हो, उसके लिए आप एडिशनल एग्जाम्स दे सकते हो। तो दो चीज़ें, पहला, पहले में मैंने क्या क्लियर किया कि अगर प्रमोट करेंगे तो कैसे करेंगे, 50% based on your exam, 50% based on your performance, past performance, pre-, previous semester का परफॉर्मेंस। दूसरा ऑप्शन क्या है, 50% based on your exam, written exam और जो भी एग्जाम्स मिलेगी वो, और 50% आपके इंटरनल रिवैल्यूएशन, ये दो ऑप्शंस अवेलेबल है। दूसरा मैंने बताया अगर आपको केटी लेगे तो आपको कैरी फॉरवर्ड किया जाएगा, आगे भेजा जाएगा, लेकिन आपको आने वाले समय में केटी की एग्जामिनेशन देनी पड़ेगी, फिलहाल के लिए आप पास हो जाओगे, ठीक है। ये सब कुछ उसमें लिखा गया है एग्जामिनेशन से रिलेटेड, ये अपडेट यहाँ पर थी। नेक्स्ट आता हूँ मैं सबसे, उसके बाद फोर्थ अपडेट आती है आपकी आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी बहुत सारे कॉलेजेस, जैसे बहुत सारे न्यूज़पेपर्स, बहुत सारे RECOMMENDATION ऐसे आए थे कि ऑनलाइन एग्जाम होगी, ऑफलाइन एग्जाम्स होगी। तो मुंबई यूजीसी ने RECOMMENDATION दिया कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी है जहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर इतना डेवलप नहीं है, आईटी के लिए सेक्टर उतना नहीं है, आईटी वहाँ पर उतना डेवलप नहीं है, बहुत सारे बच्चे जो रूरल एरियाज़ में रहते हैं उनके पास इंटरनेट एक्सेस नहीं है, तो इन दैट केस हम लोग ऑनलाइन एग्जामिनेशन प्रेफर नहीं कर सकते। इसीलिए यूजीसी ने RECOMMENDATION दिया है कि आने वाले समय में हर यूनिवर्सिटी को अपने प्रीमाइसेस, अपने कॉलेजेस जितने भी उनसे कनेक्टेड कॉलेजेस है, सबको अपने आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हॉल बनाने पड़ेंगे, ई कंटेंट के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, e lectures, e online lectures के ऊपर भी उनको ध्यान देना पड़ेगा। तो ये इस ये यूजीसी की जो रिपोर्ट थी उसमें ये चार बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट थी जो मैं आपके लिए लेकर आया था। ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से एक्सेस कर सकते हो। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करो, दोस्तों में शेयर करो, और अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं बिना ऑथेंटिसिटी, विदाउट एनी प्रूफ मैं कभी भी कोई वीडियो नहीं बनाता। ये वीडियो के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे डिस्कस किया। यूजीसी की रिपोर्ट 10 पेजेस की थी, उसको मैंने कंसाइसली आपके आपके नज़रिए से चार इंपॉर्टेंट अपडेट्स मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। ठीक है, सब्सक्राइब जरूर करो। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।